पहले तकिया लिए एरपोर्ट पर दिखी और अब कंबल था में नजर आई श्री देवी की बेटी वीडियो देख लोग बना रही हैं जानवी कपूर का मजाग बॉलिवोड एक्टरस जानवी कपूर एक बार फिर हो गई है ट्रोलिंग का शिकार जी हाँ श्री देवी की बेटी जानवी कपूर जो अक्सर अपनी परस्टर लाइफ को लेकर सोख्यों में बनी रहती है उन्हें एक बार फिर से नेटी जिन्स ने ट्रोल कर दिया है लेकिन इस बार उनकी ट्रोलिंग के वज़ा कुछ और नहीं बलकि उनके हाथों में पकड़ा हुआ एक ब्लांकिट है अक्सर अपनी क्यूट हरकतों और खुबसूरत अदाओ को लेकर सोशल मीडिया पर छाई रहने वाली जानवी कपूर अपनी अपकमिंग फिल्म की शूटिंग खतम करके मुंबई एरपूर्ट पर स्पॉट की गई जानवी कपूर वाइट क्रॉप टॉप ब्राउन कलर के ट्राउजर और खुले बालों में बेहद ही खुबसूरत दिख रही थी लेकिन उनके इस लुक के साथ जानवी ने हातों में लिया हुआ था एक ब्लांकेट जसको लेकर बॉलिवूड की बबली गल जानवी कपूर हो गई है ट्रोल दरसल जानवी अपनी अगली फिल्म उल्जा की शूटिंग का फर्स्ट शेड्यूल खतम करकी लंडन से वापस लौट रही थी इस पीछ जब जानवी पैपराजी के कैमरा के सामने आई तो उनके हातों में था एक ब्लांकेट जसको लेकर अब सोशल मीडिया पर नेटीजिंस ने उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया है यूजर से एक के बाद एक कमेंट कर रहे हैं और जानवी को जम कर ट्रोल किया जा रहा है एक यूजर ने कमेंट करते हो लिखा लगता है एरपोर्ट पर ही नहाने वाली है जानवी कपूर को इस तरह की ट्रोलिंग का शिकार होना पड़ रहा है एक्ट्रिस जादतर प्रोफेशनल लाइफ को लेकर नहीं बलकि परसनल लाइफ को लेकर ही सुर्ख्यों में बनी रहती हैं और इस बार भी कुछ ऐसा ही हुआ खेर इस पहले भी जानवी कपूर एरपोर्ट पर हातों में पिलो लेकर घूमने के लिए ट्रोल हो चुकी है उस वक्ट भी ट्रोलर्स ने जानवी को ट्रोल करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी किसी ने कहा था कि तक्या कहां से चुरा के भाग रही है तो किसी ने कहा था कि ये तक्या होटल से चुरा लाई है वह इस बार जानवी के हाथों में ब्लांकिट देखकर नेटीजन्स ने उनके पिलो वाले लोग को भी याद कर लिया और कहा कि लगता है अब मैडम ने तक्या बतल लिया है हाला कि एक्ट्रस के फोटो सोशल मीडिया पर जाम का वारल हो रही है और कुछ लोगों को उनका ये लोग पसंद भी आ रहा है